यहे जांजीर चापा जिले का प्रसिद्ध मां अस्ट भुजी मां का मंदिर माता अस्ट भुजी का ये मंदिर जिला मुक्षाला जांजीर से 55 किलोमिटर दूर रायगाढडबाई पास मार्ग में नगर पंचाईद अडभार में स्थिथ है वैसे तो इस मंदिर में बारों मैंने शद्धालू का ताता लगा रहता है लेकिन नौरात्री में माता के दर्शनकन्ने जिले और छत्तिसगर से ही नहीं बलकि पूरे देश से शद्धालू पहुँचते हैं जान्जिर जिले में आस्था का केंद्र बन चुके अड़भार में माता का दर्शनकन्ने पहुँचे शद्धालू हर तरह की मनोकामना लेकर पहुँचते हैं और लोगों का मानना है कि मास्ट भुजी के दर्बार्व से आज तक कोई खाली नहीं गया मातास्थ भुजी को लेकर लोगों में अलग-अलग माननेता हैं और कोई अनपूर्णा के रूप में देखते हैं तो कोई विजह प्राप्त करने के आशिरवात देने वाली मात दुर्गा के रूप में पूजा कर अपनी मनोकामना पूरी करने पहुँचते हैं अडभार स्थित मास्थ भुजी की पूजा का जिम्मा वैशनो परिवार के उपर है पंडित राम कुष्ण दुएदी तीसरी पीडी के पुजारी है पंडित राम कुष्ण के मुताबिक अब के मुकाबले मंदिर में पहले ना तो इतनी भीड होती थी और ना इतने जोती कलश चलते थे अड़भार स्थीत मातास्ट भुजी का ये मंदीर सव्यो पुरानी है इसी वज़से इस मंदीर को पुरतत्व विभाग ने अपने कबजे में ले लिया है और यही बात इस मंदीर के लिए अभिशाब बन गया है मंदीर प्रबंधन लाखो रुपए होने के बाद भी मंदीर की जिन्नुधार के लिए एकीट तक नहीं लगा पा रहे है मास्ट भुजी मंदीर के ट्रस्टी के मुताबिक इस मंदीर के इतिहास के बारे में शायद ही किसी को जानकारी हो मंदिर के ट्रस्टी विकास च्ववे का कहना है कि दक्षीर मुखी के प्रतिमा वाली माता की आदम कत्रतिमा पुरे हिंदुस्तान में अकेले अडभार में ही विराजमान है जानकारों के मताबिक पूरे भारत वर्ष में ये एक मातर ऐसा मंदिर है जहां शिव और शक्ति का समान जस्य है जानकार इसे सिर्फ मंदिर नहीं मानते जानकारों के कहना है कि यह मंदिर एक वैद चाला भी है जहां सदियों पहले ग्रहनक्षत्र की गर्णा कर आने वाले समय का पुर्वानुमान लगाया जादा था और इस मंदिर में आज भी पत्थर पर खुदे ध्वनी यंत्र, तरुनी यंत्र, गोलन यंत्र और छाया यंत्र मौजूद हैं जानकार ये भी बताते हैं कि अडभार में उडिसा कल्चर की छाया है और अस्ट दल कमल के बीच बने शिवलिंग आज भी शिव और शक्ति के मिलन के प्रतीक के रूप में मौजूद है